Hello friends and welcome back to my YouTube channel. मैं हूं Dr. Mukul Malhotra, चंडीगढ़ इंडिया में एक पीडियाट्रिक न्यूरोलॉजिस्ट, यानी बच्चों के दिमाग व नसों से संबंधित प्रॉब्लम्स का स्पेशलिस्ट। तो जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि एपिलेप्सी सीरीज़ चल रही है मेरे चैनल पे और आज हम पहुंच चुके हैं इस सीरीज़ के पांचवी वीडियो में और मोस्ट प्रोबेबली ये हमारी इस सीरीज़ की सबसे इम्पॉर्टेंट वीडियो रहेगी, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि जब भी बच्चे को सीज़र हो या दौरा पड़े तो उस समय हमें क्या करना चाहिए, या फिर सीज़र की फर्स्ट एड के बारे में आज हम बात करेंगे। और एंड में हम ये भी देखेंगे कि कौन कौन सी चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए कि हम वो गलतियाँ ना दोहराएं। तो अगर आप जानना चाहते हैं फर्स्ट एड इन एपिलेप्सी के बारे में तो बने रहिएगा मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक। तो शुरुआत करते हैं हम पहले स्टेप से। तो सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप क्या है जब भी हम किसी बच्चे को दौरा पड़े या उसकी फर्स्ट एड कर रहे हो, तो सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप है शांत रहना। अगर आप काम रहेंगे, शांत रहेंगे, तभी आगे के स्टेप्स फॉलो कर पाएंगे। अगर आप घबरा जाएंगे तो आगे के स्टेप्स फॉलो करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। ये मैं समझता हूँ कि अगर आपने पहली बार ही अपने बच्चे में मिर्गी का दौरा या कोई दौरा देखा है या अपने परिवार में भी कभी ऐसे दौरे नहीं देखे या उनको टैकल किया, तो लाजमी है कि आपको घबराहट हो जाएगी या पैनिक सेट इन हो जाएगा। और उस पैनिक में क्या हो जाएगा कि हम इम्पॉर्टेंट डिटेल्स जो हैं वो मिस कर देंगे और वो जो डिटेल्स होती हैं वो हमारे ट्रीटमेंट के लिए, डायग्नोसिस के लिए, प्रोग्नोस्टिकेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती हैं। तो पहला स्टेप हमेशा याद रहे कि घबराहट जो है वो सबसे कम से कम होनी चाहिए। अब इसी के साथ दूसरा जुड़ा हुआ जो पॉइंट ये है कि घबराहट आदमी को तब कम होती है जब उसे पता हो कि आगे करना क्या है। अगर आदमी को पता ही नहीं है कि करना क्या है तो घबराहट तो होनी लाजमी है। तो इसलिए आगे के जो स्टेप्स हैं उनको आप ध्यान से देखेंगे तो अगली बार अगर आपके बच्चे को फिट होगा या दौरा पड़ेगा तो आपकी जो घबराहट है वो आधे से भी कम रह जाएगी। तो ये दोनों ही जो चीज़ें हैं वो इंटर रिलेटेड हैं कि एक तो पैनिक नहीं होना है, और पैनिक क्यों नहीं होगा अगर आपको आगे की नॉलेज होगी कि आगे मुझे क्या करना है। तो आगे के स्टेप्स को बहुत ही ध्यान से देखिएगा। तो एक बार बच्चे को फिट स्टार्ट हुआ तो पहला ही स्टेप जो हम ये कर, करेंगे वो ये है कि अगर बच्चों को किसी पब्लिक प्लेस में दौरा पड़ गया है तो आप उसे ज़मीन पे लेटा दें, किसी सेफ जगह पे लेटा दें और ज़मीन पे लेटाते ही उनको एक साइड पे टर्न कर दें। अब एक साइड पे टर्न करने का मतलब क्या, चाहे लेफ़्ट पे हो चाहे राइट पे हो, इसका मतलब ये कि जो सांस की नली है वो खुली रहे, साथ साथ में जो बच्चे के मुंह से थूक या फेन निकल रहा है वो भी साइड से ही निकल जाए, वो गलती से भी सांस की नली में ना जाए और सांस की नली को ब्लॉक ना करे।
साथ ही साथ जब बच्चे को एक साइड पे करें आप, तो कोई पतली सी जैकेट या कोई चादर या कुछ कुछ भी फ्लैट सी चीज़ का सराहना बनाकर गर्दन के नीचे रखें ताकि गर्दन बिल्कुल सीधी रहे। इसी के साथ साथ जो आपको नेक्स्ट स्टेप उठाना है जब आप बच्चे को नीचे लेटा रहे हैं कि आप सीधे ही हेल्प की गुहार लगाएं, दो तीन लोगों को अपने पास हेल्प के लिए बुलाएं और उनमें से एक आदमी को आप ड्यूटी दें कि वो जो दौरा है उसको टाइम करें कि कितने मिनट के लिए दौरा चला है। क्योंकि नॉर्मली होता ये है कि जब भी ऐसी पैनिक सी सिचुएशन आ जाती है या दौरा पड़ने लग जाता है तो ऐसा महसूस होता है कि जैसे एक एक पल, एक एक सेकंड भी एक घंटे के बराबर है। तो कई बार जब पेरेंट्स बाद में हमारे पास आते हैं तो वो उनका कहना ये होता है कि दौरा तो एक घंटा दो घंटा तक चलता रहा, जबकि ये फिजियोलॉजिकली पॉसिबल ही नहीं। अगर दो घंटे तक लगातार बच्चा दौरा में रहेगा तो उसकी सांस की नली बिल्कुल ब्लॉक हो जाएगी और कई बार तो उनका बचना भी मुश्किल हो जाता है। पर जब हम देखते हैं तो बच्चा बिल्कुल ठीक होता है। तो इसलिए कई बार क्या होता है कि पैनिक सिचुएशन में समय का एहसास नहीं रहता है। तो ये डिटेल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जब भी आप हेल्प मांगें तो एक आदमी को टाइम करने की ड्यूटी दें और साथ ही उनको ये भी ड्यूटी दें कि वो अगर दस या पंद्रह सेकंड का भी वीडियो बना पाएँ तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा, एक अच्छा खासा सबूत मिल जाएगा हमें कि क्या हुआ था और आपके पीडियाट्रिक न्यूरोलॉजिस्ट को आपकी हेल्प करने में भी बहुत आसानी हो जाएगी। तो जब आपने बच्चे को एक साइड पे लिटा लिया है, उसके सर के नीचे सराहना या कुछ रख लिया है, तो उसके बाद आप ध्यान ये रखें कि अगर बच्चे ने कुछ गले में कुछ टाइट सा पहना हुआ है या ऊपर का बटन बंद है, या सर्दियों में जैसे बच्चे स्कूल में जाते हैं तो गले में टाई होती है टाइट सी, तो गले में कुछ भी अगर टाइट सा है जो सांस की नली को ब्लॉक कर सकता है तो प्लीज़ उसे खोल दें। अगर टाइट क्लोथिंग है या टाइट शर्ट या टाइट कुछ कपड़े डाले हुए हैं तो प्लीज़ उन्हें उन्हें ढीला कर दें। साथ में अगर बच्चा चश्मा डालता है तो चश्मे को भी उतार के साइड में रख दें। इसका अगला स्टेप ये है कि आप आसपास की सारी जो जगह है उसको ठीक से जांच लें कि आसपास कोई भी ऐसी नुकीली चीज़ ना हो या ऐसी कोई भी चीज़ ना हो कि बच्चा हाथ पांव हिलाते टाइम अपने आप को ही इंजर कर ले या उसे चोट लग जाए। जब आप हेल्प की गुहार लगाएं तो अगर दो आदमी हों तो आप दूसरे आदमी से ये भी कह सकते हैं कि भीड़ को थोड़ा दूर रखें, क्योंकि अगर भीड़ आएगी तो घबराहट और बढ़ेगी और आपके जो स्टेप्स हैं वो आप भूल जाएंगे। अब जब आपने बच्चे को सेफ पोजीशन में लेटा दिया है, उसके आसपास की सारी नुकीली चीज़ें हटा दी हैं, गले में या उसके टाइट क्लोथिंग को भी हटा दिया है, तो उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है कि आप दो या तीन मिनट तक इंतज़ार करें। नॉर्मली होता यह है कि नब्बे टू पचानवे परसेंट जो Seizures होते हैं या दौरे होते हैं वो दो से पाँच मिनट के अंदर अंदर अपने आप ही ख़त्म हो जाते हैं, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
बट अगर कोई दौरा दो या तीन मिनट के बाद भी बढ़ता चला जा रहा है और आपको एहसास होता है कि ये रुकने वाला नहीं है, तो इन that case आप मिडाजोलम का नेज़ल स्प्रे आता है। अगर आपके बच्चे को पहले से ही मिर्गी है और आप ये सब जानते हैं तो मोस्ट प्रोबेबली आप ये मिडाजोलम का नेज़ल स्प्रे कैरी कर ही रहे होंगे। बट अगर नहीं भी है तो आप किसी को उस समय बोल सकते हैं मिडाजोलम का नेज़ल स्प्रे लाने के लिए, और डोज के अनुसार आप उसके नाक में वो स्प्रे कर सकते हैं। और mostly seventy to eighty percent times nasal spray करते ही दस से पंद्रह सेकंड में सीज़र रुक जाता है। अगर आपके पास नेज़ल स्प्रे नहीं भी अवेलेबल है और आप ये देखते हैं कि दो से तीन मिनट बाद सीज़र बढ़ता ही जा रहा है, तो आपके आसपास जो भी लोग हैं उन्हें गाइड करें कि प्लीज़ एम्बुलेंस को बुलाएं, या फिर आप आसपास खड़े जो लोग हैं जिनके पास कार है या कोई व्हीकल है तो आप उनसे हेल्प भी ले सकते हैं। तो ये तो कुछ स्टेप हुए जो हमें बच्चे के सेफ्टी के लिए उस टाइम पे लेने हैं। अब हम बात करते हैं चार ऐसे इंपॉर्टेंट स्टेप्स की जिनके बारे में आपको स्पेशली ध्यान देना है कि आप ये स्टेप्स बिल्कुल भी ना करें। अब सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट स्टेप ये है कि जब भी हम कभी देखते हैं कि बच्चे के हाथ पैर हिलने लग गए हैं तो पैनिक में क्या होता है कि या तो माँ उसको बच्चे को गले में ले गले में ले लेगी और अकड़ा लेगी ताकि उसकी मूवमेंट रुक जाए, या कई बार ये होता है कि नीचे लेटा के लोग उसको दबाने लग जाते हैं हाथों पैरों को ताकि मूवमेंट रुक जाए। ऐसा बिल्कुल भी कभी मत कीजिए। क्यों? क्योंकि जब आप ऐसे हाथों को या पैरों को एक के ऊपर एक दबाते हैं तो मूवमेंट बिल्कुल नहीं रुकती है, क्योंकि सीज़र जो है वो ब्रेन में नसों की स्पार्किंग की वजह से हो रहा है, ना कि मसल की कोई मूवमेंट की वजह से। तो बेसिकली आपके दबाने से भी वो मूवमेंट रुकेगी नहीं, तो बल्कि और ये होगा कि फ्रिक्शन की वजह से उनके हाथ पाँव और छिल जाएंगे और उनको और इंजरी हो जाएगी। तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। अब दूसरा पॉइंट कि जब भी कभी जनरलाइज सीज़र होता है या बच्चा ज़ोर ज़ोर से हाथ पाँव हिला रहा है तो साथ में दांत भी अकड़ जाते हैं, दांत भी खिंच जाते हैं, ऐसे बच्चा दांत मीच लेता है। तो उस टाइम सबसे पहला जो स्टेप माँ बाप करने लगते हैं कि या तो उंगली डाल के या कुछ चम्मच डाल के किसी भी तरीके से मुंह को खोलने में लग जाते हैं। ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए और स्पेशली अपनी फिंगर तो बिल्कुल भी मुंह में डालनी नहीं चाहिए, क्योंकि उस समय बच्चे का अपनी मुंह की मूवमेंट पे कोई भी कंट्रोल नहीं है। तो होगा ये कि अगर आप ये उंगली डालोगे भी तो आपकी उंगली तो कटेगी कटेगी, साथ में बच्चे का दांत भी टूट जाएगा और मसूड़ों को भी इंजरी हो जाएगी। तो ऐसा एक्स्ट्रा जो इंजरी है उससे जितना हो सके अवॉइड करें और ऐसी हरकत बिल्कुल भी ना करें। फिर अब हम आते हैं तीसरी चीज़ की तरफ जो हमें ध्यान रखनी है। कई बार क्या होता है कि दौरे के दौरान सांस कभी-कभी धीमी चलने लगती है, कभी-कभी इर्रेगुलर सांस होने लगती है, या कई बार कुछ सेकंड्स के लिए आपको लगेगा कि बच्चा सांस ही नहीं ले रहा है। तो उस समय में मुंह खोल के या मुंह को ज़बरदस्ती खोल के सी पी आर या फिर मुंह से मुंह सांस में देने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि ये जो सांस लेने की प्रक्रिया है ये सीज़र के दौरान ऊपर नीचे हो सकती है और जैसे ही सीज़र दो या तीन मिनट बाद रुकेगा ये अपने आप ही नॉर्मल हो जाएगी। उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है। तो अगर आप ज़बरदस्ती मुंह को खोलने की कोशिश करेंगे और मुंह से मुंह सांस देने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है कि आप बच्चे को इंजरी कर दें। फ़ायदा तो कुछ नहीं होगा बल्कि एक्स्ट्रा मुसीबत और स्टार्ट हो जाएगी। अब जो चौथा पॉइंट ये है कि आप जैसे दो तीन मिनट तक वेट करते रहे, सीज़र रुक गया। सीज़र रुकने के बावजूद भी कई बार पाँच या दस मिनट, कई बार पंद्रह मिनट का भी कन्फ्यूजन का फेज़ रहता है, जहाँ पे बच्चा थोड़ा कंफ्यूज्ड है, थोड़ा ड्राउजी है, उसे पता नहीं चल रहा है कि आसपास क्या चल रहा है। तो एक ये पुरानी आदत है हम लोगों की कि साथ के साथ ही हम मुंह में पानी या कुछ खाने को देना स्टार्ट कर देते हैं। तो हमें ये बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। जब तक कि बच्चा पूरे तरीके से होश में ना आ जाए तब तक उसको खाने के लिए या पीने के लिए कुछ भी ना कुछ भी ना दें और इवन पानी तक भी उसके मुंह में ना डालें। ऐसा क्यों? अब सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि हमारे चबाने और निगलने में एक कोऑर्डिनेशन है कि जब हम चबा रहे होते हैं तो निगलने का रास्ता बंद होता है और जब हम निगल रहे होते हैं तो चबाना कुछ सेकंड के लिए रुक जाता है। तो ये कोऑर्डिनेटेड तरीके से चलता है। पर जब हम होश में नहीं हैं तब ये कोऑर्डिनेशन फिफ्टी फिफ्टी है। तो अगर आप उस समय पानी या कुछ खाने को देंगे तो वो सीधा सांस की नली में जाके बच्चे को निमोनिया भी करा सकता है और साथ साथ में चोकिंग भी हो सकती है, जिसकी वजह से बच्चे की सांस रुक सकती है। तो ऐसी हरकत बिल्कुल ना करें। इसके साथ जुड़ी हुई एक पुरानी हमारी मान्यता भी है कि जब भी कभी बच्चे को दौरा पड़ने लगता है या किसी को भी दौरा पड़ने लगता है तो हमारे पुराने लोग बोलने लगते हैं कि अरे इसको जूता सुंघाओ या फिर इसको इसके नाक पे जो है चाबी रगड़ो, या फिर कई बार क्या होता है लोग नाक की हड्डी को दबाने लगते हैं कि कहीं इससे ही दौरा रुक जाए। अब देखा यह गया है कि किसी भी लिटरेचर में ऐसी भी कोई ऐसी कोई भी प्रोसीजर की कोई भी एविडेंस अवेलेबल नहीं है कि ये जल्दी से जल्दी सीज़र रोक देते हैं। तो ये सब पुरानी कही सुनी बातें हैं। कई बार लोग बोलते हैं कि इसी से सीज़र रुका। अब ये कोइंसिडेंटल भी हो सकता है, इत्तेफाक भी हो सकता है कि सीज़र वैसे भी रुकने वाला था दो से तीन मिनट में और आप वो कर रहे थे उस टाइम और सीज़र रुक गया, तो सारा जो क्रेडिट है वो आपकी जूती या चाबी को मिल गया, जबकि सीज़र ने वैसे भी रुक ही जाना था। तो मेरी ये सलाह रहेगी कि आप ये चीज़ें ना ही करें तो अच्छा है। आप अगर चाहें तो मिडाजोलम नेज़ल स्प्रे अपने पास रख सकते हैं और अगर आपके बच्चे को क्रॉनिक फिट्स होते हैं तो जो डोज़ है वो बच्चे के साथ लिख के रखिए, बल्कि चाहे तो एक आप आईडी कार्ड भी बच्चे के लिए बना सकते हैं जिस पे बच्चे का नाम, आपका मोबाइल नंबर और पीछे क्या क्या इंस्ट्रक्शंस हैं, डोज़ कितनी देनी है, बच्चे जो भी मैंने अभी इंस्ट्रक्शंस दी हैं उनको आप पीछे छपा के बच्चे की जेब में रख भी सकते हैं, ताकि कहीं पे भी अगर बच्चा अकेला है या कहीं उसको ऐसा दौरा पड़ जाता है तो एटलीस्ट जो उसके आसपास मदद करने वाले लोग हैं वो उस चीज़ को पढ़ के उसको ठीक से मदद कर पाएँ और उसको एटलीस्ट फर्स्ट एड तो ठीक से दे पाएँ। तो I hope इस वीडियो के माध्यम से मैंने ये एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट को अच्छे से कवर किया होगा, क्योंकि ये फर्स्ट एड ही है जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। होता ये है कि कई बार पैनिक में माँ बाप मतलब बच्चे को स्टेबलाइज करने के बजाय बच्चे को गोदी में लेके बस हॉस्पिटल भागने की फिराक में रहते हैं, और उसी दौरान होता ये है कि थूक जो है वो गले सांस की नली में चला गया, सीज़र तो रुक गया पर जब तक बच्चा हॉस्पिटल पहुंचा तब तक उसको निमोनिया बैठ गया, उसको निमोनिया की वजह से वेंटिलेटर पे जाना पड़ा। कभी कभी सांस की नली ब्लॉक होने की वजह से कई बार रास्ते में डेथ भी हो जाती है, जो एट्रीब्यूट हो जाती है कि दौरे की वजह से डेथ हो गई। तो इन सब चीज़ों का आप प्लीज़ अच्छे से ध्यान रखें और फर्स्ट एड को एक साइंटिफिक तरीके से ही करें। तो आज के लिए बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीक। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगा हो, और इस इंफॉर्मेशन को उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें जिनको इससे फ़ायदा मिलेगा। तो नेक्स्ट वीडियो तक आप सब लोग अपना ध्यान रखें, सेफ रहें और कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन ज़रूर करते रहें। जय हिंद।